ओम गणेश महागणेशाय नमः। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, रक्षाबंधन का पर्व 22 अगस्त दिन रविवार को मनाया जाएगा। इस बार ग्रहों का अद्भुत संयोग भी रक्षाबंधन पर बन रहा है, जिससे इस बार का रक्षाबंधन और भी ज्यादा खास हो गया है। इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा काल का साया नहीं रहेगा, इसलिए सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट से शाम पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक पूरा ही दिन rakhi बांधने के लिए शुभ रहेगा। भाई बहन का यह त्योहार हर साल सावन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। इस दिन बहनें भाइयों के हाथों पर रक्षा सूत्र यानी rakhi बांधती हैं और अपने भाई की सलामती की दुआ करती हैं। भाई अपनी बहनों को हमेशा रक्षा और साथ देने का वचन देते हैं। शास्त्रों के अनुसार पूर्णिमा का संबंध माता लक्ष्मी से भी है, इसलिए इस दिन अगर कुछ उपाय किए जाएं तो रक्षाबंधन का यह पर्व और भी ज्यादा फायदे दे सकता है। साथ ही माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद मिलता है। आज की इस वीडियो में हम आपको रक्षाबंधन और पूर्णिमा के इस शुभ अवसर पर करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलता है, जीवन में खुशियां आती हैं, साथ ही ग्रह दोष दूर होता है। मां लक्ष्मी की कृपा से धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाती हैं और धन का लाभ होता है, घर में सुख समृद्धि आती है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों, अगर आपके जीवन में धन संबंधी समस्या चल रही है, आप आर्थिक समस्या से जूझ रहे हैं, तो रक्षाबंधन के दिन बहन लाल रंग के कपड़े में थोड़े से साबुत चावल यानी कि अक्षत रखें, एक साबुत सुपारी और एक रुपए का सिक्का रखें। अब इसकी पोटली बनाकर आप अपने भाई को दे दें। आपको यह पोटली rakhi बांधने के बाद अपने भाई को देनी है और भाई इस पोटली को अपनी तिजोरी में रख लें। ऐसा करने से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा से आर्थिक परेशानियां जल्द ही दूर हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आपको बार-बार नजर लगती है या फिर आपके बनते हुए कार्य बिगड़ जाते हैं, आपके कार्यों में रुकावट आ रही है, तो रक्षाबंधन के दिन बहन एक फिटकरी का टुकड़ा लें और अपने भाई के ऊपर से इस फिटकरी के टुकड़े को सात बार उतारें। आपको सात बार क्लॉकवाइज अपने भाई के सिर पर से यह फिटकरी का टुकड़ा उतारना है और फिर आप इसे जलते हुए चूल्हे में डाल दें।
या फिर आप इसे चौराहे पर भी फेंक कर आ सकते हैं। ऐसा करने से नजर दोष तो दूर होता ही है, साथ ही भाई के कार्यों में आ रही रुकावट भी दूर हो जाते हैं। अगर आपकी कुंडली में चंद्र दोष है, चंद्र देवता से संबंधित किसी दोष से आप पीड़ित हैं, तो आप आज के दिन चंद्र देव का पूजन अवश्य करें। इस दिन चंद्रमा अपने पूर्ण आकार में होते हैं। चंद्रदेव को भगवान shiv ने अपने शीश पर स्थान दिया है, इसलिए सावन मास चंद्रदेव से संबंधित दोषों से छुटकारा पाने के लिए भी बहुत खास माना जाता है। चंद्रदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए आप आज रात जल में थोड़ा दूध मिलाएं और जल को सफेद रंग का कर लें और इसमें शक्कर मिलाएं और इसे चंद्रदेव को अर्घ्य दें। चंद्रदेव को अर्घ्य देते समय ओम सोमेश्वराय नमः मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से चंद्रदेव से संबंधित दोष दूर हो जाते हैं, मानसिक शांति मिलती है, चंद्रदेव की कृपा प्राप्त होती है और जीवन में चली आ रही समस्याएं दूर होती हैं, संबंध अच्छे बनते हैं। रक्षाबंधन के दिन देवताओं को rakhi बांधने से भी आपकी सभी परेशानियां दूर हो सकती हैं। इस दिन सबसे पहले भगवान श्री गणेश को rakhi बांधें। ऐसा करने से भाई बहन के बीच मनमुटाव दूर हो जाता है और आपस में प्रेम बढ़ता है। इसके अलावा हनुमान जी को rakhi बांधने से जीवन में आने वाली सभी परेशानियां और संकट दूर हो जाते हैं और बजरंगबली सदैव रक्षा करते हैं। रक्षाबंधन का त्योहार सावन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है, इसलिए इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन अवश्य करें। ऐसा करने से धन और आरोग्य में वृद्धि होती है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करते समय कनक धारा स्तोत्र विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें तो माता लक्ष्मी भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होगी। रक्षाबंधन के दिन आप बाल गोपाल और कुल के देवी देवता को भी रक्षा सूत्र अवश्य बांधें। ऐसा करने से परिवार में सुख शांति और समृद्धि आती है। इनके आशीर्वाद से परिवार के सदस्यों के बीच में प्रेम भी बढ़ता है और तरक्की भी होती है। रक्षाबंधन के दिन भाई बहन को अन्न और धन का दान जरूर करना चाहिए। गरीब व जरूरतमंद लोगों को दान करना बहुत ही पुण्य का कार्य माना गया है। ऐसा करने से आपके पुण्य का कोष बढ़ता है और मृत्यु के बाद उत्तम लोक की प्राप्ति होती है। साथ ही शास्त्रों में बताया गया है, इस दिन अन्न व धन का दान करने से अगले जन्म में व्यक्ति धनी भी बनता है। रक्षाबंधन के दिन भाई बहनों को चंद्रमा समेत नवग्रहों का पूजन अवश्य करना चाहिए और उनके मंत्रों का जाप करना चाहिए। ऐसा करने से कुंडली में मौजूद ग्रह दोष दूर होते हैं और प्रतिकूल ग्रहों के अशुभ प्रभाव भी दूर हो जाते हैं।
नवग्रहों की शांति का पूजन कराने से अशुभ ग्रह की दशा दूर हो जाती है। लेकिन अगर आप नवग्रहों का पूजन ना कर सकें तब भी कम से कम आज के दिन आपको सूर्य देव का पूजन अवश्य करना चाहिए। सूर्य देव को जल अवश्य ही चढ़ाएं, यानी कि अर्घ दें, क्योंकि सूर्य देव नवग्रहों के राजा होते हैं। और अगर आप आज के दिन सूर्य देव का पूजन करेंगे तो आपको नवग्रहों का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा, साथ ही दोषों से भी राहत मिलेगी। रक्षाबंधन के दिन भाई बहनों को गुरुजनों और माता-पिता का आशीर्वाद लेना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि रक्षाबंधन के दिन इनका आशीर्वाद लेने से जीवन में उन्नति और दीर्घायु के साथ बल, यश और विद्या की प्राप्ति होती है। साथ ही आपको सभी समस्याओं से भी मुक्ति मिल जाएगी और हर असाधारण काम को करने की शक्ति भी मिलेगी। रक्षाबंधन के दिन अपने वाहन को भी रक्षा सूत्र बांधना चाहिए। मान्यता है ऐसा करने से वाहन और आपकी सुरक्षा बनी रहती है और दुर्घटना की आशंका खत्म होती है। साथ ही वाहन की वजह से आपको कभी भी बीच रास्ते में मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, अब हम आपको रक्षाबंधन पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा से जीवन पर संकट नहीं आता। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी सदैव रक्षा करते हैं और घर में सुख समृद्धि आती है। बिगड़े हुए कार्य भी बनने लगते हैं। इस उपाय को करने के लिए सबसे पहले स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आज के दिन भूल कर भी काले नीले रंग के वस्त्र ना पहने। अब आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। भगवान जी के सामने एक दिया जलाएं और एक सुगंधित धूप बत्ती जलाएं। अब आप लाल पीले रंग का एक कलावा लें और उसके टुकड़े तोड़ लें। अब इस कलावे को आप शुद्ध जल या गंगा जल से शुद्ध कर लें और अपने मंदिर में रखें। फिर भगवान श्री गणेश और समस्त भगवान जी, भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें और अपने परिवार की रक्षा सुरक्षा की प्रार्थना करें। इसके पश्चात आपके घर में आज के दिन जो मिष्ठान बनता है, मीठी सेवई खीर बनती है या फिर कोई भी जो मिष्ठान आया है, आप इसका भगवान जी को भोग लगाएं। इस मिष्ठान में से आप थोड़ा सा मिष्ठान लें और इस मिष्ठान को आपको उंगलियों से थोड़ा मसलना है और फिर अपने मंदिर के दरवाजे पर दोनों तरफ लगा देना है। छोटा मंदिर है तो मंदिर के दरवाजे पर दोनों तरफ लगा दें, अगर बड़ा मंदिर है तो मंदिर में आप मंदिर की दीवार पर आप इस मिष्ठान को लगा दें और मिष्ठान के ऊपर आप इस लाल रंग के धागे को चिपका दें। दोस्तों, मिष्ठान की सहायता से आपको इसे अपने मंदिर की दीवार पर चिपकाना है। फिर आप इस धागे पर कुमकुम से तिलक करें और फिर इस पर थोड़े से साबुत चावल यानी कि अक्षत लगा दें और फिर भगवान श्री गणेश, भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें।
अब आप भगवान जी से प्रार्थना करें कि भगवान जी, यह रक्षा सूत्र हमने लगा दिया है, आप मेरी, मेरे परिवार की रक्षा करें, हमारे परिवार पर जो भी संकट हो उसे दूर करें और परिवार के सभी सदस्यों की रक्षा करें, सबकी सेहत सही रहे और घर में सुख समृद्धि बनी रहे। दोस्तों, इस तरह प्रार्थना करने के बाद आपको इस रक्षा सूत्र को मंदिर में ऐसे ही लगे रहने देना है और जन्माष्टमी वाले दिन आपको इस रक्षा सूत्र को दीवार पर से निकालना है और इसे भगवान जी के चरणों में रखना है और रोजाना का अपना पूजन करना है। पूजन के पश्चात आपको इस रक्षा सूत्र को अपनी कलाई पर बांध लेना है। दोस्तों, हमारे शास्त्रों में बताया गया ये बहुत ही असरकारक उपाय है। जिन महिलाओं का पीरियड का टाइम अगर जन्माष्टमी के समय का है तो वह जन्माष्टमी से पहले ही इस रक्षा सूत्र को मंदिर में से निकालकर अपनी कलाई पर बांध सकती हैं। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार इस तरह रक्षा सूत्र का पूजन करने के पश्चात जब आप इस रक्षा सूत्र को ग्रहण करेंगे तो इससे आपको भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की असीम कृपा प्राप्त होगी। सभी देवी देवता आपको अपना आशीर्वाद प्रदान करेंगे। इस रक्षा सूत्र को पहनने से भगवान सदैव रक्षा करते हैं। जीवन में आने वाले संकटों को पहले ही दूर कर देते हैं। स्वास्थ्य ठीक रहता है और भाग्य साथ देने लग जाता है। दोस्तों, रक्षाबंधन के इस पावन पर्व पर इस आसान से उपाय को कर इससे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe. आप सभी को Ks3 Radhe-Krishna Shringar परिवार की तरफ से रक्षाबंधन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं।